रिश्तों को निभाने के लिए चाहिए हमें पॉजिटिव एटीट्यूड, व्यापार के लिए चाहिए हमें पॉजिटिव एटीट्यूड, जॉब करने के लिए जाना हो तो क्या चाहिए हमें? Positive attitude. नेगेटिव एटीट्यूड वाला क्या करेगा? ग्राहक दुकान पर आएगा, वो कहेगा भाई साहब मुझे आपका कपड़ा पसंद नहीं आया, तो नेगेटिव एटीट्यूड होगा तो हम क्या कहेंगे? यहाँ किसी कपड़े का दुकान धंधा है क्या? कोई है? अच्छा आपके हैं भाई साहब। अच्छा चलिए आप ही बताइए, जिन्होंने हाथ खड़ा किया था कि किसी ने आपकी दुकान से पाँच मीटर कपड़ा खरीदा, थान में से आपने काट के दिया और वो खरीद के ले गया और वापस लौटाने आएगा तो अपन क्या करेंगे? हाँ बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने कि हम नहीं लेंगे। नहीं लेंगे तो अब क्या होगा? वो ग्राहक आपसे हैं नाराज होगा, हम्म, वो आपको लड्डू तो खिला के नहीं जाएगा। आपने झट से कह दिया कि माल बेचा हूं वापस लेने के थान में से फाड़ दिया, अब हम वापस कोई हालत में नहीं लेंगे। अब झगड़ा शुरू हो गया, आपका नेगेटिव एटीट्यूड था। हो सकता है वो इतना शोरगुल कर ले कि या तो आपको कपड़ा बदलना पड़े, और अगर वो न बदला आपने और कपड़ा लेके भी चला गया तो दोबारा जिंदगी में वो ग्राहक आपके दुकान पर आएगा? हैं? हाँ, वो कहते हैं कि दस लोगों को और तोड़ेगा, वो खुद तो टूटेगा सो टूटेगा, दस लोगों को और तोड़ेगा। अब पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाइए ग्राहक के साथ कि ग्राहक तो लक्ष्मी का पुत्र होता है। अब उसके साथ पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाइए और क्या होगा? आप कहते हैं पसंद नहीं आया, भाई साहब हालांकि मैंने थान में से फाड़ दिया है, मैं वापस अगर करूंगा मुझे घाटा तो होगा, पर अगर आपको पसंद नहीं है तो मैं ऐसी भी कोई ज़बरदस्ती नहीं करूंगा कि आप वो कपड़ा रखें ही रखें, कोई बात नहीं, मैंने थान में से फाड़ दिया, मेरे दो पैसे घाटा लगेगा, पर आप आराम से मेरे वापस कपड़ा दे दीजिए। अब ग्राहक के मन में क्या आ रहा है? क्या आ रहा है? बोलिए क्या आ रहा है अंदर से? नहीं यार ये दुकानदार यार बहुत बढ़िया आदमी है यार, हैं वास्तव में यार फान थान में से मैंने कपड़ा फड़वा दिया यार, हाँ वास्तव में इसको घाटा तो लगेगा, अब ये पाँच मीटर कपड़ा वापस काम आएगा कि नहीं आएगा पक्का नहीं है। तब वो कहेगा ठीक है ठीक है भाई साहब, अब कोई बात नहीं, अब मेरे काम नहीं आ रहा है, आप थोड़ा कम ज़्यादा करके वापस ले लीजिए। अब आपको एक मौका मिल गया है दो पैसा मुनाफा करने का भी। आप चाहें तो सौ रुपये कम करके अपना वो कपड़ा वापस ले सकते हैं, पर अगर आपने ऐसा कर लिया तो शायद फिर भी वो ग्राहक आपसे बंधा हुआ रहेगा कि इस दुकान पर झगड़ा नहीं होता है। पर अगर आपने सौ रुपया घाटा खा लिया कि नहीं भाई साहब ऐसा मुझे कोई कम नहीं करना है, मैं दूध पीता हूँ, किसी का खून नहीं पीता, आप आराम से रख दीजिए। अब वो ग्राहक पता है वो कब तक आपको फायदा देता रहेगा। जब तक उसे अपनी जिंदगी में कपड़ा खरीदना होगा तब तक वो आपकी ही दुकान पर आएगा और आपसे आपको व्यापार करवाता रहेगा, आपको मुनाफा करवाता रहेगा। कोई बात नहीं भाई, आज घाटा लग गया तो क्या हुआ, कल हम वापस उससे कमा लेंगे। ये है पॉजिटिव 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 एटीट्यूड। तो व्यापार के लिए भी क्या चाहिए? सकारात्मक दृष्टि, Sakaratmak najriya। और ऐसे ही आप समाज में रहते हैं, भारत में खास तौर पर यह नेगेटिव एटीट्यूड फैला हुआ है और वह है जातिवाद। जातिवाद का जहर इतना घुला हुआ है देश में कि यहां पर किसी को भोजन के लिए बुलाओ या आओ जाओ तो भी वहां जाति महत्व रखती है। शासन प्रशासन वाले कॉलेज में अगर एडमिशन देते हैं तो भी जाति के आधार पर, चुनाव में लोग अगर वोट देने जाते हैं तो भी जाति के आधार पर, और अगर किसी को मिनिस्टर बनाना है तो वो भी जाति के आधार पर। तो हमारी इस नेगेटिविटी ने मानव समाज को तोड़ा है, बांटा है। किसी समय में लोग कहते थे कि हमारे देश की समस्या संप्रदायवाद है। मैं कहूंगा संप्रदायवाद नहीं बल्कि जातिवाद हमारे देश की मूलभूत समस्या है। और ये हजार साल पहले भी समस्या थी और आज भी ये समस्या है। हजार साल पहले भी छुआछूत चलती थी। मतलब आप सोचिए कि कुएं में से पानी भी इस कुएं में से अमुक जाति के लोग ही पानी ले सकते हैं, पी सकते हैं, दूसरा व्यक्ति वहां पर पानी नहीं पी सकता। अब बताओ पानी कौन पैदा कर रहा है? तुम्हारी जात वालों ने पैदा किया या किसने किया है? कुदरत ने पैदा किया है पानी। तो प्रकृति जो चीज दे रही है उसके लिए तुम क्यों बंटवारा कर रहे हो? जब प्रकृति पानी दे रही है तो वो कोई भेद नहीं करती। बादल बरसते हैं तो भेद नहीं करते कि मुझे जोधपुर में बरसना है और जयपुर में नहीं बरसना है। वो भेद नहीं करती प्रकृति। बादल कोई भेद नहीं करते कि मुझे अमुक जाति वालों के लिए ही बरसना और अमुक जाति वालों के लिए नहीं बरसना।
भाई अग्नि सबकी रोटी सेकती है, सूरज सबको उजाला देता है, बादल सबको पानी देते हैं, मगर हम इंसान ऐसे हैं जिन्होंने नेगेटिव एटीट्यूड ऐसे पाल लिए हैं कि जहां हम एक जाति से दूसरी जाति वालों को प्रेम, मिलाप, सम्मान रखना पसंद नहीं करते। अभी कुछ दिन पहले ही संबोधि धाम में कुछ स्टाफ का सम्मान हो रहा था, तो एक एक स्टाफ आ रहा था, ट्रस्ट के मंत्री, अध्यक्ष, अन्य पदाधिकारीगण सब लोग आ रहे थे, मतलब सभी लोग सम्मान कर रहे थे एक एक स्टाफ का। तो उसी सम्मान की कड़ी में सबको मालाएं पहनाई जा रही थी, तिलक किया जा रहा था, कुछ भेंट भी उनको दी जा रही थी। तो सम्मान की कड़ी में एक एक स्टाफ आ रहा था, तो इतने में ही हरिजन आया। समझिएगा बात को। तो हरिजन बंधु आया तो वो थोड़ा सा संकोच खा रहा था कि साहब मैं इन सेठ लोगों के बीच में जाऊं या न जाऊं। तो वही गेट पर खड़ा हो गया कि साहब मुझे जो देना है यहाँ पर पहुंचा दीजिए। पर मैंने संकेत दिया, आप आराम से अंदर आ जाओ भैया। और फिर जब वो अंदर आया और ये जानते हुए भी कि वो हरिजन हैं, संबोधि धाम के महामंत्री अशोक जी पारख ने आगे बढ़ कर के उनके सिर पर तिलक किया और अपने हाथ से माला पहनाई। उनके सिर पर तिलक किया और माला पहनाई और हाथ में भेंट जब समर्पित की, मैंने उस दिन अशोक जी पारख की पीठ थपथपाई और मैंने कहा, इसी का नाम है ह्यूमैनिटी, इसी का नाम है इंसानियत, कि हम लोग जाति के आधार पर नहीं बल्कि इंसान की इज्जत करते हैं। आपने आज हरिजन को जो तिलक किया और माला पहनाई, इसके लिए मैं आपको कह रहा हूँ तीन बार thank you, thank you, thank you. हम्म, ये पॉजिटिव एटीट्यूड का परिणाम है। मैं आपको बताऊं, हमें सुनते सुनते लोगों के दिल रूपांतरित हुए हैं, बदले हैं और उनको लगता है हमें इंसान की कद्र करनी चाहिए, जातिवाद की कद्र नहीं करनी चाहिए। हम्म, समाज में पॉजिटिविटी चाहिए, धर्म में पॉजिटिविटी चाहिए, संतों के बीच में पॉजिटिविटी चाहिए। मुझे लगता है कि अगर धर्म के लोग आपस में एक दूसरे के यहाँ आएंगे, जाएंगे, एक दूसरे के समारोह में जाएंगे, तो उससे भारत का असली जन्म होगा। अब जैसे मैं आपको बताऊं, अभी चार दिन बाद ही मैं यहीं पर ही मथुरा दास माथुर अस्पताल में कार्डियोलॉजिस्ट सेंटर का उद्घाटन करने के लिए जा रहा हूं। तो कार्डियोलॉजिस्ट सेंटर 12 करोड़ में बना करके समर्पित किया जा रहा है और बनाया है किसने? निर्मल जी गहलोत ने, उत्कर्ष के, उत्कर्ष शिक्षण संस्थान के मालिक। तो उन्होंने वो कार्डियोलॉजिस्ट सेंटर बनाया है और उद्घाटन करने के लिए मुझे आग्रह अनुरोध किया गया है। आपको पता है, एक गहलोत परिवार के मन में चंद्र प्रभु महाराज को बुलाने का जो सद्भाव पैदा हुआ, ये किसकी वजह से? पॉजिटिव एटीट्यूड की वजह से। हम्म? हमने, हमारी किताबों ने, हमारे दिव्य प्रवचनों ने लोगों को एक समझ दी है, एक अंडरस्टैंडिंग दी है, और वो ये दी है, तुम जितना जितने अपनी तरफ से दूसरों को गले लगाओगे तुम्हारी ताकत उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, और जितना तुम एक दूसरे से कटते चले जाओगे तुम्हारी ताकत कम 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 होती चली जाएगी। जरा बताओ तो सही, एक का अंक है जीरो लगाओगे जोड़ोगे तो कितना बढ़ेगा? दस। एक और लगाओगे तो सौ, एक और लगाओगे तो हजार, एक और लगाओगे तो दस हजार, एक और लगाओगे तो एक लाख। अब कम करो वापस, एक जीरो कम किया, कितनी हो गई एक लाख की कीमत? दस हजार। दस हजार में से एक और कम करो तो कितनी हो रही है संख्या? हजार। एक और कम करो तो कितनी हो रही है? सौ। एक और कम करो कितनी हो रही है? दस। एक और कम करो कितनी हो रही है? अकेला चना भाड़ नहीं भूंज सकता। हम अकेले के अकेले रह गए, अकेले थे अकेले रह गए। इसलिए जिनको तुम समझते हो ये गधे हैं, मैं कहूंगा उन गधों से भी दोस्ती रखो, क्योंकि ये गधे भी जिंदगी में कभी बहुत बड़े काम आ सकते हैं। मेरा मशहूर वाक्य है कि गंदा पानी पीने के लिए भले ही काम ना आ पाए, पर आग लग जाने पर आग बुझाने के काम तो जरूर आ सकता है। इसलिए अगर तुम किसी को गंदा पानी समझते हो तब मैं, मैं कहूँगा उससे भी अपनी मित्रता रखो, प्यार रखो, पता नहीं ये गंदा पानी भी कब किस काम आ जाए।
या तो पूरे अध्यात्म प्रिय बन जाओ कि न काहू से दोस्ती न काहू से बैर, और या फिर सबसे हिल मिल चालिए नदी नाव संयोग, सबसे गले लग करके चलो, सब तुम्हारे हैं, तुम सबके हो। इस मंगल मैत्री भाव के साथ अपना जीवन जियोगे तो हम हर किसी अच्छे से अच्छे और बुरे से बुरे इंसान का अपने जीवन की आगे बढ़ने के लिए कोई न कोई उपयोग तो हम जरूर कर सकते हैं। तो मुझे लगता है समाज में प्रेम होना चाहिए, धर्म में प्रेम होना चाहिए। हम तो जहां भी चातुर्मास करने के लिए जाते हैं ना, तो हमें पता है कि जहां चातुर्मास करने जाते हैं वहां उस शहर में जितने भी चातुर्मास होते हैं उनमें सबसे बड़ा पंडाल हमारा ही बंधा हुआ रहता है और सबसे ज़्यादा भीड़ भी, जनता भी वहीं आती है। लेकिन पहले दिन ही हम ये सबसे अनुरोध कर देते हैं कि हमारी ओर से नगर में विराजमान रहने वाले समस्त साधु साध्वी जन महाराज, फिर चाहे वो किसी भी गच्छ परंपरा के क्यों ना हो, इस ज्ञान समवसरण में प्रेम से आमंत्रित हैं, वे यहाँ पधारें और जनता को संबोधित करें और अपने दिव्य सत्संग से लोगों को लाभान्वित करें। और हम बुलाते भी हैं, न्योता भी भेजते हैं, और मुझे पता है कि एक और एक ग्यारह होते हैं। इसलिए जितना हम एक दूसरे के साथ प्रेम रखेंगे हमारी ताकत उतनी ही बढ़ेगी। और जब तक हम एक और एक आपस में टूटे हुए रहेंगे तो न तेरी ताकत है और न मेरी ताकत है। वो कहते हैं कि भाई मरे तो बल घटे, या भाई टूटे तो बल घटे। बात समझ में आ रही है? भाई भाई के साथ ना हो तो क्या होगा? हमारा बल आधा हो जाएगा। तो भाई मरे तो बल घटे, बाप मरे छत जाए। कि पिताजी जिस दिन चले गए उस दिन हमारे घर की छत अब खत्म हो गई, छत्र छाया हमारी जो थी अब वो खत्म हो गई। भाई मरे तो, बोल लो सब, भाई मरे तो बल घटे और बाप मरे छत जाए। जिस दिन मरेगी मायड़ी, जिस दिन मरेगी मायड़ी, जग सूना हो जाए।
चलो सब बोल लो, भाई मरे तो, भाई मरे तो बल घटे और बाप मरे छत जाए। जिस दिन मरेगी मावड़ी जग सूना हो जाए। तो एक से एक अगर हम जुड़े हुए रहेंगे तो प्रेम रहेगा, परिणाम मिलेगा। और अगर हम टूटते चले गए तो भाई साहब बल हमारा आधा और अधूरा हो जाएगा। आज मान लो जैसे मैं और ललित प्रभु जी महाराज हैं, तो चंद्र प्रभु ललित प्रभु महाराज, अब मुझे अब इतने लंबे विहार होते नहीं हैं, तो मैंने कहा ठीक है आप वहाँ चले जाओ। तो वो रायपुर छत्तीसगढ़ में चातुर्मास करने के लिए चले गए और मैं यहाँ रह गया। बल आधा हुआ कि डबल हुआ? आधा हुआ ना। कहने को तो कह देंगे भाई मैं यहाँ पर आजाद हूं, तुम वहां पर आजाद हो, जो दिल चाहे सो कर लो। साथ में रहने से आजादी पर तो अंकुश लगता है, पर बल हमेशा दुगुना बढ़ा हुआ रहता है। तो तुम वहां हम यहां, तेरा बल आधा मेरा बल भी आधा। हमेशा अपने नजरिए को इतना अच्छा बनाकर रखो कि हम ज्यों-ज्यों आपस में जुड़ेंगे हमारा बल बढ़ता चला जाएगा। तो ये है जुड़ने का फायदा। जुड़े, जिससे भी जुड़ोगे कुछ न कुछ पॉजिटिव परिणाम जरूर आएगा, और जब भी टूटोगे कुछ न कुछ नुकसान तो जरूर होगा। इसलिए दिल से कहो, पॉजिटिव एटीट्यूड यानी प्लस और नेगेटिव एटीट्यूड यानी माइनस। तो जीवन में अगर प्लस करना है तो पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाओ और माइनस करना है तो नेगेटिव एटीट्यूड अपनाओ। ये है हमारे लिए एक परिणाम। मैं मेरे प्यारे साधक भाई बहनों से, अपने सभी प्रियजनों से अनुरोध करता हूं, एटीट्यूड अपनाओ पॉजिटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव। और पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाने के लिए जरूरी है, भगवान ने कभी कहा था अनेकांत। अनेकांत यानी तू जो कह रहा है वो भी ठीक और मैं जो कह रहा हूं वो भी ठीक हो सकता है। अपनी बात पर जिद मत करो, अपनी बात पर अड़े रहने का नाम एकांतवाद है और सबकी बातों का सम्मान करना इसका नाम है अनेकांतवाद। मैं अनेकांत धर्म का समर्थन करता हूं, अनेकांत धर्म को अपने जीवन में जीता हूं, बस इसीलिए सबका सम्मान करता हूं। पॉजिटिव एटीट्यूड प्राप्त करने के लिए पहला काम, गिलास लो अपने पास और एक प्रसिद्ध उदाहरण लीजिए, आधा गिलास। नेगेटिव एटीट्यूड का आदमी क्या करेगा? आधा गिलास खाली है, हम्म? वो हमेशा खाली गिलास पर ही गौर करेगा। वो कहेगा आपने मेरे लिए क्या किया? किया तो कोई एहसान किया क्या? पापा आपने किया तो आपकी ड्यूटी थी, कोई मुझ पर एहसान किया क्या? तो क्या कर रहा है? हमेशा खाली गिलास पर गौर कर रहा है। और पॉजिटिव एटीट्यूड का आदमी क्या कर रहा है? हमेशा हमेशा आधी गिलास भरी हुई पर गौर करता है। और पावरफुल एटीट्यूड वाला क्या करता है? वो ये कहता है, कौन कहता है आधी गिलास खाली है? पापा आधी गिलास आपने भरी, बाकी की आधी गिलास मैं भर दूंगा, अपनी गिलास कभी खाली नहीं रहेगी। पावरफुल एटीट्यूड का ये परिणाम आएगा। पर ये बात, एक बात समझ लो कि मैं कभी भी खाली गिलास को गौर नहीं करूंगा। इसलिए कभी किसी कार्यक्रम में जाओ ना, अगले ने बारह आइटम बनाए, वहां से निकलते समय पानी मत उतारो अगले का, कहीं बनाया यार, दाल तो एड़ी थी जड़ा बिल्कुल पानी अलग थी, दाल अलग थो। अरे भाई तूने तो कभी उसको पानी भी नहीं पिलाया, उसने बेचारे ने कम से कम दाल तो तेरे लिए बना के खिलाई। बी पॉजिटिव। और पॉजिटिव होते हुए मैं कहूँगा कभी किसी का पानी मत उतारो। हमेशा अगले ने जो खिलाया है उसको खाना खाने के बाद तीन बार thank you जरूर बोल कर आओ। भाई साहब धन्यवाद, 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 बहुत सुंदर खाना बनाया, अच्छा खाना था, आपने बहुत मेहनत की, मैं इसके लिए आपको शुक्राना अदा करता हूँ। आपने मुझे याद किया और भोजन करने के लिए बुलाया, मैं आपकी इस मेहरबानी को याद रखूँगा। तीन बार thank you बोल कर आओ। आपके घर में अगर बहू आई है तो उसके पीर वाले को यह मत कहो, हम्म दिवाली गई कहीं दिए ही को नहीं, होली माथे भी कहीं नहीं भेजियो, ओढ़ भी मत दो भाई, उसने बहुत दिया है हमें, उसने हमें बहुत दिया है। आपके घर में जो बहू आई है ना, तो पता है उसके बहू के पीर वालों ने क्या क्या दिया आपको? आपको लड़की पैदा करके, पाल पोस करके, पढ़ा लिखा करके आपको दिया है। पढ़ाया किसने? मां बाप ने। काम किसके आ रही है? हमारे। अब बताओ दिया किसने? उसने कि हमने? उसने दिया।
उसने बेटी दी, कन्यादान किया, शादी पर ढेर सारा अपनी औकात से भी ज़्यादा खर्चा किया, थोड़ा बहुत दहेज भी दिया ही होगा, और बेटा तेरा था मगर डिलीवरी उसने करा के दी, और फिर भी हम पानी उतारते हैं और कहते हैं अगला तो कहीं देवे ही को नहीं। अरे भाई अगले ने बहुत दे दिया, अब देने की बारी तुम्हारी है, तुम कुछ और नहीं दे सकते तो कम से कम तीन बार thank you तो कह ही सकते हो।